भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के यशस्वी नित्रित्तु में देश का इंफ्रस्ट्रक्चर नई बुलंदियों को छू रहा है केंद्र सरकार द्वारा विगत नौ वर्षों में राजिस्थान में 85,000 करोर रुपे निवेश मूल्य की सड़क परियोजनाएं स्वीकृत की गई और राजिस्थान का रेलवे बजट 700 करोर रुपे प्रती वर्ष से बढ़कर इस वर्ष 9,500 करोर रुपे हो गया है राजिस्थान के विकास को और तेजी देता 22,500 करोर रुपे के निवेश से अमृत्सर को जामनगर से जोडने वाले 917 किलोमीटर लंबे 6 लेन अमृत्सर भटिंडा जामनगर ग्रीन फील्ड कॉरिडोर के राजिस्थान राजिस से गुजरने वाले 502 किलोमीटर लंबे औ और 11,125 करोर रुपे लागत मूल्य के एक्स्प्रिस वे का आज प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के शुक करकमलो द्वारा राश्ट के प्रतीश समरपन हो रहा है इसके निर्मान से अमरित्सर से जामनगर के बीच की यात्रा का समय 23 घंटे से 24 घंटे रह जाएगा जिसमें यात्रियों के लिए 25 विश्वस्तर के वे साइड अमेनिटीज स्थापित की जा रही है पीम गती शक्ती मिशन अंतरगत ये गलियारा साथ बंदरगाहू, नौप्रमुख हवाई अड़ो या रक्षा हवाई पट्टियों तथा दो मल्टी मोटल लॉजिस्टिक पार्क के साथ-साथ देशकी, पंजाब, राजिस्थान और गुजरात स्थित तीन प्रमुख पोजनाओं का शिलान्याज किया जा रहा है, जिसमें बीकानेर रेलवे स्टेशन का रीडिवलप्मेंट तथा चूरू से रतनगर 43 किलोमीटर रेल लाइन का दोहरी करण शामिल है। मजबूती मिलेगी, इस दिशा में ये सडक और रेल परियोजनाएं राजिस्थान के आर्थिक सामाजिक परिवेश को अधिक सम्रिद्ध करेंगी।